भारत माता की जरा दोनों हाथ उपर करके दिल्ली तक आवाज पहुंचनी चाहिए भारत माता की भारत माता की बजरंग बली की बजरंग बली की बजरंग बली की पर्शु रामा क्छेत्र दा यन्ना मोके दा तुरू अप्पे लोकुले सोल मेलो स्री मुल्की वैंकड रमन स्वामी को मेरा नमस्कार मैं शांती और सद्भाव का संदेश फेनाले वाले सभी मठों तिर्थंकरों और संतों को स्रध्धा पुर्वक नमन करता हूं पिछले वर्ष मुझे शिवगिरी मठ में श्री नारायन गुरु से आशिर्वार लेने का सवभाग ये मिला था आज जिस सबका साथ सबका विकास के मंत्र को ले करके हम आगे बढ़ रहे हैं उसमें सभी संतों की ही प्रेर्णा है ये मुझे बता रहे हैं कि यहां इंटर्प्रेशन की जरुत नहीं है गाउं के लोग भी हिंदी समझ लेंगे ये आपका प्यार है ये आपका अशिर्वाद है जनता जनार्दन का आदेश हमारे सरांखों पर आखिर कर आप ही इस देश के 140 करोड़ लोग वो ही हमारा रिमोट कंट्रोल है और इसलिए आपने कहा कि इंटर्प्रेटेशन की जरुत नहीं है है तो मैं आपके आदेश को अपने सरांखों पर चड़ा देता हूं कि सहोदर सहोदर यरे कि दस मई कि याने अगले बुद्वार को मत्दान का दिल बहुत दूर नहीं है बीजेपी का संकल्प है करनाटका को नमबर बन बनाना बीजेपी का संकल्प है करनाटका में आदोनिक इंफ्रास्ट्रक्टर का निर्मान करना बीजेपी का संकल्प है करनाटका को मैनुफेक्टरिंग सूपर पावर बनाना ये हमारा आने वाले वर्सों का रोड मैप है वहीं कॉंग्रेस गोट मांग रही है और क्या करें ये है कॉंग्रेस क्या कह रही है जाकर के वो कहते हैं कि हमारा एक नेता रिटाइड होने वाला है अब वो जा रहा है जाते जाते एक दे दो कॉंग्रेस आपका वोट इसलिए चाहती है क्योंकि उनका एक नेता रिटाइड हो रहा है कॉंग्रेस आपका एक वोट इसलिए चाहती है कि बीजेपी सरकार के फैसलों को जनहित की योजनाओं को यहां के लोगों के कल्याण के लिए जो काम किये हैं उन सब को पलटना चाहती है कॉंग्रेस कुछ भी कर ले मैं करनाटका में पिछले तिन-चार दिन से चुनाव रेलिया कर रहा हूं छोटे-छोटे बच्चों का प्यार देख रहा हूं माताओ बहनों के आशिरवात पा रहा हूं नव जवानों का जुस्सा देख रहा हूं किशानों की आख मैं उमंग रुस्सा देख रहा हूं और मेरे कानों पर एक ही आवाज आती है एक ही विश्वास आता है एक ही संदेश सुनने को मिलता है एक ही मंत्र गुंज रहा है इबारिया निर्धारा इबारिया निर्धारा बहमद्दा बीजेपी सरकारा बंदू बगिनियरे दक्षिन कंडण और उडुपी सिख्षा के खेत्र में टॉपर्स के लिए जाने जाते हैं आप बली भाती जानते हैं कि करनाटका को देश में नंबर वन बनाने का क्या मतलब है हमारा प्रयास है कि करनाटका अउद्यों की विकास में नंबर वन बने बनना चाहिए ना जराज जोरों से जवाब दीजिये बनना चाहिए ना नंबर वन बनना है ना करनाटका को नंबर वन बनना है ना हमारी कोशिश है कि करनाटका क्रिश्टी विकास में नंबर नंबर करनाटका को और पॉड्व नंबर को नंबर में नंबर को बनाने के लिए हम लगातार काम कर रहे हैं अमारा लक्ष है कि करनाटका काश यहां पर स्वास्त और शिक्षा में यह हमारा राज्य नंबर झाल झाल